धन्यवाद, आपके समर्थन बहुत अच्छा रहा भारत के राजपत्र में और आपने हमसे दूसरा पार्ट बनाने के लिए कहा। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि जो Newspaper में आप नाम चेंज करने की एडवर्टाइजमेंट देते हैं, कहाँ पे क्या गलती करते हैं। देखिए, भारत के जो GAZETTE है, GAZETTE GAZETTE की जो वेबसाइट है वहाँ पे नोटिफिकेशन है, उस नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लिया कीजिए, क्योंकि वहाँ पे एक वर्ड लिखा है जो अक्सर आपके Newspaper वाले गलत करवा देते हैं और आपके हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये खर्च हो जाते हैं। आप online यह एड पब्लिश करवाते हैं तो वहाँ पे भी आपके बहुत सारे पैसे सिर्फ और सिर्फ इसकी काउंटिंग में ही खर्च हो जाते हैं। तो बेस्ट यही है कि जो आपके घर के आसपास पब्लिशर है उनके पास जाइए और वहाँ पे पब्लिश करवाइए। और ये कहीं नहीं लिखा कि आपको दो Newspaper में पब्लिश करवाना है, एक Newspaper चाहे वो हिंदुस्तान टाइम्स हो जाए, टाइम्स ऑफ India हो जाए, द ट्रिब्यून हो जाए, पब्लिश करवा दीजिए। और पब्लिश कहाँ करवाना है वो देखिए। देखिए, इस Newspaper में लिखा है CHANGE OF NAME, और यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो Newspaper के पास कहेंगे कि नेम ऑफ चेंज में ही करवाते हैं। नहीं, आप अगर डॉक्यूमेंटेशन पढ़ेंगे बहुत बारीकी के साथ, एक लाइन लिखी हुई है, मैं आपको डॉक्यूमेंटेशन पीडीएफ जरूर दिखाऊंगा आगे आने वाली वीडियो में कि भाई जो ये नाम चेंज है यह CHANGE OF NAME क्लासिफाइड के अंतर्गत नहीं आना है, तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है। आपने क्या करना है, आपने मूल मंत्र क्या है, मूल चीज यही है कि जब आप पब्लिश करवाना जाएं तो इसी Newspaper में जहां पे क्लासिफाइड आएगा उनसे कहना भैया हमारा पब्लिक नोटिस जहां पे लिखा हुआ है यह एडवर्टाइजमेंट पब्लिक नोटिस के अंतर्गत आनी चाहिए। तो जो आपको पुराना नाम है, मान लीजिए कि आप कहते हैं कि मेरा नाम जो है एक्स वाई जेड है, ठीक है, और मैं इनकी पत्नी हूं और शादी के पश्चात जो मेरा नाम है एक्स वाई जेड एस हो चुका है, तो भाई यही आपको यहाँ पब्लिश करवाना। साथ ही साथ एक गलती और करते हैं, यहाँ पे ये लिखाना है आपको कि कब किसके सामने, यहाँ पे लिखना है किसके सामने आपने यह गवाही, ये प्रतिज्ञा ली थी, तो उस मजिस्ट्रेट का नाम और किस जगह पे आपने ये काम करवाया, किस डेट को करवाया है, यह भी यहाँ पे लिखना है। तो पब्लिक नोटिस के अंतर्गत आपको नाम चेंज करने की हेडिंग देनी है, इस बात को लिख लीजिए, क्योंकि यूट्यूब पे जितनी वीडियो देखेंगे आप कोई भी आपको नहीं बताएगा, हर जगह कुछ ना कुछ गलत है। 2023 की गाइडलाइंस चेंज हो चुकी हैं और मैं इसलिए ये वीडियो आपको दे रहा हूं, हमारा ये कार्य नहीं है क्योंकि जो, हम JyotishGhar के वेबसाइट से डील करते हैं, हम astrology से डील करते हैं, लेकिन हमारे बहुत सारे फॉलोअर्स को ये प्रॉब्लम आती है। आपके ओपिनियन के ऊपर ही ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, Newspaper में जो गलती आप कर सकते हैं शादी के पश्चात, खासकर लड़कियां नाम चेंज करती हैं शादी के पश्चात, किसी भी धर्म में हो जाए, या फिर आप astrology के पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूमरोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से अपना नाम चेंज करवाते हैं, तो ये Procedure आपको करना पड़ेगा। और GAZETTE ऑफ India दिल्ली में पब्लिश करवाइएगा तभी फायदा है, स्टेट में अवॉइड ही कीजिए, सेंट्रल में पब्लिश करवाइए, कोई भी समस्या नहीं आती है। स्टेप्स आगे की वीडियो में आपको जरूर बता दिए जाएंगे।
तो वेबसाइट पर चेकआउट कर लीजिएगा, डॉक्यूमेंट का लीगल सेक्शन जल्द से जल्द हम वहां पर ऐड करने वाले हैं, तो आपकी हेल्प हो जाए, वो भी कहीं भाग दौड़े, क्योंकि देखिए बहुत टेढ़ा काम होता है चेंज करवाना। एजेंट के चक्कर में पड़ जाएंगे, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पाँच हज़ार रुपये खर्च करेंगे, कोई फ़ायदा नहीं है, इतना नहीं खर्चा आता है, दो से तीन हज़ार में काम हो जाता है जो ऑफिशियली फीस है। तो इस बात को नोट कर लीजिए, Newspaper में जो गलती है उसको ध्यान रखिएगा। तो आज यहाँ पे इजाज़त दीजिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यह इस टाइप की वीडियो भी पसंद कर रहे हैं, जो कि हमारे जीवन में भारतीय लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है नेम चेंज करवाना, गैजेट में किसी भी प्रकार की इश्तहार देना। तो इजाज़त दीजिए, नमस्कार, जय शनिदेव।